बर्दा जिले के हिंगनगाट गाओं में रजा स्पोर्टिंग एंड सोचल सोसाइटी द्वारा हाली में फुटबाल प्रतियगुता का आयजन किया गया था इस प्रतियगुता के पुरस्का वितारन समारों का आयजन किया गया जिसमें मशूर फिल्म अभिनेत्र सुनिता सिंग प्रमुक अतीती के रूप में उपस्तित थी सुनिता सिंग के हाथो विजेता टीम और प्रमुक ख्राडियों को पुरस्का वितरित किये गए सुनिता सिंग ने यहां उपस्तित लोगों को संबोधित करते हुए अपने विचार प्रकट किये अपने से प्रकट किये हैं कि अपने मुचले प्रकट करकेगा आगे पढ़ने की सोच रखेगा पीछे हटना मसी के रहा है और इसी के साथ की एक शेयर हमी आपने जो पोड़े पे गर्भोस में को पुरत आत्मों के में चराग देते हैं अपने बर्दा दोरे में सुनिता सिंग ने और भी कई जगों को भेड़ी जिसमें चेतना एजिकरिशन सोसाइटी द्वारा आयजित स्नेयर समयलन कारेकरे में भी वो उपस्तित थी उनके साथ थे उनकी आगामी फिल्म गुड अर्थ के प्रमुक अभीनेता अभीनाश्ताही एक साथ बैठे हैं सुख सम्रिदी और सांती के साथ हैं यह एक टीचर ट्रेनिंग स्कूल है हमने भी सिक्षा पाया है सिक्षकों से आज इतने सारे सिक्षक बैठे हुए हैं जो हमारे देश के भविश्य हैं और हमें उमीद है कि हमारे देश का भविश्य बहुत उज्वल सब लोग एक दिन टीचर बनेंगे अच्छे अच्छे स्कूल में जाएंगे इनके हाथों से अच्छे अच्छे स्टूडेंट इस देश का नाम रोशन करेंगे इसके बाद सुनिता सिंग ने जीले के संत तुकडो जी महाराज अंद विद्याले के अंद और मुक बदिर बच्छों से मुलाकात कर उनके बीच प्यार बाटा सुनिता सिंग का इन लाचार बच्छों के प्रती प्यार का जजबा वाकई में काबिले तारीफ है यहां उपस्तित बच्चे और लोगों को संबोदित करते वे उनकी आखे भी नम हुई और हम लोग आपके साथ हैं, हमारा पूरा सहयोग आपके साथ रहेगा और जब भी हम वर्दा में आएंगे तो आपसे बादा करते हैं, आपसे जरूर मिलने आएंगे वर्दा के ही मशूर मराठी और उर्दु डी-8 कॉलेज को भी सुनिता सिंग ने बेड़ी तो बड़े भागेशाले हैं आप लोग कि आप लोग के पास इतना जोज जुनूर और इस मिट्टी में इतना जोज जुनूर है कि महातमा गांदी ने पूरे राज देश में इस वर्दा जीले को चुना, कुछ तो बात होगी आप देश का भाविस्टा आप के हाथ में और सिक्षक गुरू होता है आदमी के जिन्दिगे में पांच माता मिता होते हैं एक जो पैदा करता है, एक जो दिक्षा देता है, एक जो सिक्षा देता है एक पत्नी का बाप और एक पांच गुरू होते है एक के बाद एकका जुनिता सिंग ने वर्दा के बापू कुटी सेवागराम का भी दोरा किया यह वही आश्रम है जहाद 16 जून 1936 में बापू यानी महात्मा गांधी जी ने पहली बार कदम रखे थे और इसी आश्रम में अंग्रेज भारत छोड़ो आंदोलंग की पहली बै सब जंगल था परती जमीन थे कुछ भी नहीं था इसी बरामदे पर सुबह की प्रार्थना सांद की प्रार्थना तीनों समय का भोजन बरामदे पर होता था और कमड़े के अंदर लों आराम करते थे खान अब्दुलगाफार खान उनकी लर्की महाराष्ट के स्री वैसे तो सुनिता सिंगा या वर्दा दौरा काफी यादगार रहेगा इसकी खास बात यह है कि उन्होंने वहाँ से निकलने से पहले वर्दा के मश्रूर दरगा में जाकर बाबा के आशिरवात भी लिए आपके पर्दाने से क्यानी आपके स्तान करावे अशिर रहना के नदुगा इस धर्थी को परणाम करूंगा जिस धर्थी पे हमारे बापू स्री महात्मा गांधी जी ने पहला अंदलन सुरू किया यहां से उन्होंने चर्खा चला करके और सूत काट करके उन्होंने यह अंदलन सुरू किया जिससे हमें आजादी मिली और आजम सब एक साथ बैठ करके इस में फिल्में बिलंस हमारों में एक साथ बैठे हैं, सुक, सम्दिदी और सांथी के साथ है. ये एक टीचर ट्रेनिंग स्कूल है, हमने भी सिक्षा पाया है, सिक्षकों से. आज इतने सारे सिक्षक बैठे हुए हैं, जो हमारे देश के भविश्य हैं, और हमें उमीद है कि हमारा देश का भविश्य बहुत उज्जवल है सब लोग एक दिन टीचर बनेंगे, अच्छे-चे स्कूल में जाएंगे इनके हाथों से अच्छे-चे स्टुडेंट इस देश का नाम रोशन करेंगे जाहिद जी, अबराहिम जी ने हमें बुलाया आप लोग के सामने मौका मिला अपने भाईबंदों से मिलने की बहुत खुशी हुई, अच्छा लगा, जा हिन, जा भालत, जा मारा सबसे पहले आप सभी लोगों ने जो हमें प्यार दिया रहे हैं और यहां में जो सम्मान मिला है, मैं आप लोगों का धन्यवाद करती हूँ और हम यह हमिश्या याद रखेंगे इस धर्ती को, जहां पे हमें इतना मान सम्मान मिला और इतनी पवित्र रहती है कि यहां के आप जैसे लोग रहते हैं और सिर्फ आपके लिए हमने कुछ लिखा था तो हम आपको थोड़ा सा सुनाएंगे मिले हैं आज हम तुम शायद नसीब से मिलेंगे एक बार फिर हम करीब से मिलेंगे एक बार हम करीब से चलता रहे ये सिलसला योही मुलाकातों का दिल में संजो कर रखेंगे हम ये सफर चनलम हातों का अ, जिल में का कर दो दो कि दो एकिन धाय को कर रहेंगे हम ये से से वहीं हाँ झाल झाल झाल